तो BGIS के इतिहास में पहली बार ऐसा होने वाला है कि दो गोट एक ही ग्रुप में होने वाले हैं, क्योंकि क्राफ्टन ने जो अब नेक्स्ट वीक के ग्रुप्स अनाउंस करे हैं उसमें GODLIKE के ग्रुप में है सेवन शोर, और इसको देखते ही हमारे GODLIKE के फैंस की पुरानी यादें ताजा हो गई। और यादें तो क्या, उनको नाइटमेयर ज्यादा बोलेंगे, क्योंकि उसमें है हमारे बकरी भाई, वही सेवन शोर गोट जिसने पहले GODLIKE और सोल को एक साथ मारा था, एक ही मैच में तेरह किल्स भी किए थे, और उसके बाद में वो अपने दोस्त की शादी में चले गए थे फोन घर पे छोड़ के, और डिवाइस चेकिंग के लिए कभी आए ही नहीं उसके बाद। और भी बहुत सारा ड्रामा हुआ था इन चीजों के अराउंड, जिसमें हमने बहुत सारी चीजें कवर भी करी थी। लेकिन वो कहते हैं ना हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, तो वही हो रहा है और GODLIKE के ग्रुप में यही सेवन शोर आ गई है। अब उधर से GODLIKE के हेटर्स आके बोल सकते हैं कि तुम रो क्यों रहे हो भाई, अब तो ऑफिशियल्स ने पीओवी गाइडलाइंस निकाल दी हैं जिसमें हैंड कैम देना नेसेसरी है और प्रॉपरली बताया गया है कि कब तक देना है और किस तरीके से रिकॉर्ड करना है, इसकी पूरी गाइडलाइंस आई हैं। तो रोने की जरूरत नहीं है ज्यादा, क्योंकि अब तो हैंड कैम देने पड़ेंगे तो प्लेयर्स तो चीट कर ही नहीं पाएंगे। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा लूप होल है जिसको यूटिलाइज कर रहे हैं प्लेयर्स, और स्पेशली Cratic eSports CRC के ऊपर दो वीडियो में बना चुका हूं, लेकिन उसके बाद भी वो इस टेक्निक का यूज कर रहे थे कि हैंड कैम पे भी चीट नहीं दिखेगा और उसके बाद भी वो जादू लगाकर मार सकते हैं प्लेयर्स को। तो मेरी ऑफिशियल से ये गुजारिश रहेगी कि ये देखने के बाद में वो हैंड कैम के क्लॉजेस में एक चीज और ऐड कर दें जो कि मैं अब बताऊंगा। तुमने ध्यान दिया होगा Cratic eSports के crc retreat ने जो पीओवी डाला था उसमें वो third party software we recorder का यूज कर रहा था स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए, जबकि आईफोन में बिल्ट इन स्क्रीन रिकॉर्डर होता है। और तो और जब उसकी तुम वीडियो देखोगे तो तुमको उसके गेम में बॉटम लेफ्ट कॉर्नर पे भी यहाँ पे दिखेगा, और उसके बाद जब वो ऐप स्टोर से अपनी ऐप्स दिखाता है तब भी दिखेगा कि उसका डिवाइस चार्ज हो रहा है, और वो भी फुल चार्ज होने के बावजूद। और तुम खुद सोचो इतनी बैटरी होने के बाद में तुम BGIS जैसा इंपॉर्टेंट मैच फोन चार्जिंग पे लगा के खेलोगे, तो इसके पीछे इतना बड़ा रीजन है कि आप लोग शॉक हो जाओगे सुन के। हमारे retreat भैया ने अपने फोन की स्क्रीन मिररिंग कर रखी थी दूसरे कंप्यूटर या फिर लैपटॉप पे। स्क्रीन मिररिंग से मतलब जो भी वो अपने फोन पे कर रहे थे वो जीरो डिले के साथ में तुम्हारे लैपटॉप पे दिखने लगता है, और उसके ऊपर से टू टू लगा लेते हैं ये कंप्यूटर वाली स्क्रीन मिररिंग के ऊपर। तो क्या तुम भी BGMI टूर्नामेंट्स खेलकर रोज पचास हजार रुपए जीतना चाहते हो? तो ये पार्ट एंड तक जरूर देखना।
ए बता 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 भाई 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 मेरा भाई।
तो ये ऐप है SoStronk, जिसके 35 लाख से भी ज्यादा डाउनलोड्स हैं और 8 करोड़ से भी ज्यादा की अर्निंग्स ये अभी तक बांट चुके हैं। इस ऐप की सबसे खास बात यह है कि तुम्हें यहाँ पे बहुत सारे टाइप के टूर्नामेंट्स मिल जाएंगे और स्पेशली इंस्टेंट टूर्नामेंट्स जहाँ पे जीरो वेटिंग टाइम है। और इस ऐप में कोई कस्टम रूम का भी झंझट नहीं है, बस जो तुम अपने क्लासिक मैचेस खेलते हो वही तुमको खेलने हैं। SoStronk तुम्हारे अपने आप किल्स रिकॉर्ड कर लेगा और उसके हिसाब से तुमको रिवॉर्ड्स देगा। तो मतलब डेली BGMI खेलकर अच्छी खासी अर्निंग तुम कर सकते हो। और तो और SoStronk का एंटी चीट इंडस्ट्री में बेस्ट है। तुम्हें इसका लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों में मिल जाएगा और वहां से तुम साइन अप करोगे तो तुमको छह सौ रुपए का फ्री बोनस मिलेगा, जिससे तुम यूज करके तुम फ्री के टूर्नामेंट्स खेल सकते हो। और मजे की बात यह है कि तुम इस ऐप पे अपनी विनिंग्स को गूगल पे, Phonepe, Paytm, किसी भी यूपीआई ऐप से इंस्टेंटली विड्रॉ भी कर सकते हो।
मोगैम्बो खुश हुआ।
तो देर किस बात की है, डाउनलोड करो फटाफट से और जीतो पचास हजार रुपए डेली। लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट बॉक्स दोनों में है।
ये स्क्रीन मिररिंग का मेथड बहुत ही ज़्यादा कॉमन है जो हम स्ट्रीमर्स को करना पड़ता है, क्योंकि हमें अपने फ़ोन की स्क्रीन अपने लैपटॉप पे या पीसी पे डालनी होती है, जिससे कि हम उसको ओबीएस से दिखा के स्ट्रीम कर पाएँ। लेकिन अगर वही चीटिंग सॉफ्टवेयर तुम्हारे फ़ोन पे नहीं लग रहे हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे लग रहे हैं, तो तुम्हारी आईडी बैन पड़ने के चांसेस भी बहुत कम पड़ जाएंगे। और अगर हैंड कैम भी चाहिए है तो तुम्हारा नॉर्मल हैंड कैम तो रिकॉर्ड हो रहा है फ़ोन पे, और तुम्हारा जादू जो लग रहा है वो लैपटॉप पे है, जो कि एक अलग एंगल पे रखा होगा, जो कि हैंड कैम व्यू में शो ही नहीं होगा, क्योंकि उसका पूरा फोकस ही तुम्हारे फ़ोन की रिकॉर्डिंग के ऊपर होगा। और क्योंकि तुम्हारी स्क्रीन मिररिंग ऑलरेडी हो रही है, तुमने एक कॉर्ड कनेक्ट कर रखी है एक्सटर्नल अपने फ़ोन से, तो जैसे ही तुम उसको अपने पीसी में कनेक्ट करोगे तुम्हारा डिवाइस चार्ज होने लग जाएगा। और क्योंकि तुम्हारी स्क्रीन ऑलरेडी एक जगह पे कास्ट हो रही है, तो आईफोन में स्पेशली ये होता है कि तुम्हारा स्क्रीन रिकॉर्डर काम ही नहीं करता, क्योंकि वो ऑलरेडी यूज हो रहा है तुम्हारे पीसी के ऊपर स्क्रीन दिखाने के लिए। तो अगर तुम उस टाइम पे अपने फोन से ट्राई भी करोगे ना कि स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाए जब तुम्हारी कास्ट हो रही है ऑलरेडी दूसरे पीसी पे, तो तुम्हारे फोन पे रिकॉर्ड बटन शो ही नहीं होगा, वो डिसेबल्ड होगा। तो तुम्हें अपना third party screen recorder use करना ही पड़ेगा, जो कि हमारे retreat भैया के केस में था वी रिकॉर्डर. और तभी तुम हमारे retreat भाई की दूसरी वीडियो देखोगे चैनल पे, जहां पे उन्होंने अपने सो कॉल्ड सोलो आठ किल्स कर रखे हैं सैनॉक के। उसमें भी तुम स्टार्टिंग से लेके एंड तक ये देखोगे कि इसके फोन की चार्जिंग भी चलती रहती है और we recorder से ही रिकॉर्ड भी होता रहता है। और तो और ये फोन लैग मारने का बहाना भी देता है यहाँ पे।
जाने दे जाने दे। एडीएस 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 बढ़िया बढ़िया बढ़िया। टच कर दो टच कर दो।
आजा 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 चल चल चल।
मेरे को टच कर सकता है एक बंदा इजी कॉन्कर कर रहा है टच।
रुक रुक नीचे
ओए।
अब मुझे कोई इतनी सी बात बताओ, अगर तुम्हारा फ़ोन इतना ज़्यादा लैग मार रहा है और तुम वीडियो डाल के उसमें टेक्स्ट पे लिख भी रहे हो कि लैग देख लो, तो तुम उस टाइम पे भी अपना फ़ोन चार्जिंग पे क्यों लगा के रखोगे? किसी का भी फ़ोन लैग मारता है तो वो सबसे पहले यही देखता है चार्ज तो नहीं हो रहा, और सबसे पहले बंदा खेलने से पहले ही चार्जिंग हटाता है और फ़ोन का कवर हटाता है। और इनसे यही कोई सवाल ना कर ले, इसलिए हर वीडियो के कमेंट से ऑफ करके रखते हैं, क्योंकि इनको भी पता है ये लोग क्या काम कर रहे हैं, वरना इनके पास में इसका कोई जवाब नहीं है कि फ़ोन चार्जिंग पे क्यों लगा रखा है और थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर क्यों यूज़ कर रहे हो। और यही बहाने आगे भी देने को मिलेंगे, लोग यही बोलेंगे आके कि हमारे फ़ोन में सो कॉल्ड ग्लिच हो रखा है जिसकी वजह से हमारा स्क्रीन रिकॉर्डर काम नहीं करता है, जिसकी वजह से हम तो थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं। और इनफैक्ट ये भी हो सकता है कि ये लोग अपना हैंड कैम भी दे दें, retreat का भी हैंड कैम आ जाए। डेफिनेटली इन लोगों ने हैंड कैम भी रिकॉर्ड करा है और ऑफिशियल्स को भेजा है, वरना ये लोग इतने तामझाम में पड़ते ही नहीं कि इतना लैग झेल रहे हैं और एक थर्ड पार्टी रिकॉर्डर यूज कर रहे हैं। तो ये जो हैंड कैम का रूल लाया गया है ऑफिशियल्स के द्वारा, ये बहुत सही है, लेकिन इसमें ये क्लॉज ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने फ़ोन का डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डर ही यूज़ करें स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए, और प्लेयर्स की पूरी अटेंशन फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर होनी चाहिए है और फ़ोन में जो भी केबल्स लगी हुई हैं वो साफ साफ दिखने चाहिए हैं कि वो कहाँ पे यूज़ हो रहे हैं। और इन लोगों ने जो ऐप स्टोर की रिकॉर्डिंग दिखाई थी जिसमें नीचे ऐप की इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही थी, जो मैंने पिछली वीडियो में पॉइंट आउट किया था, इसका रीज़न है कि इनका ऐप स्टोर का वर्जन बहुत ज़्यादा पुराना है, इस वजह से पूरी इन्फॉर्मेशन जो कि अब वाले ऐप स्टोर में आती है। आप गेम का टाइटल डालोगे तो इस तरीके से शो करता है, वो इनके डिवाइस में शो कर ही नहीं रहा है। और ऐप स्टोर अपडेटेड इसलिए नहीं है क्योंकि अपडेट्स इनके फोन में आते ही नहीं है, क्योंकि फोन इन्होंने जेल ब्रेक कर रखा है, जिसकी वजह से ऐप स्टोर खोल के आपको दिखा पाते हैं और दिखाते हैं रिसेंट ऐप्स में भी कुछ नहीं चल रहा है, तभी तो इस तरीके की चीजें कर पाते हैं भाई।
राइट पे पुश मारते मैं तो कह रहा हूँ।
अरे पीछे से चलता है घूम के। भाई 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 पीछे चल पीछे चल सी शोर से चलता है।
चल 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 चल।
भाई ये अर्ली ड्रॉप फाइट है जिसका पुश दे रहे हैं इतने ओपन से, कोई स्मोक नहीं, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, सीधा पीछे से जाते हैं और इसको बंदा दिखेगा भी, यहाँ पे नॉक देगा भी। उसके बाद देखो पूरा ओपन से गन पीछे रख रख के भाग रहा है, इवन क्रॉस हेयर भी जमीन पे रख रखा है, कोई टेंशन नहीं है कि कहीं से भी पड़ सकती है। और ये हाल है BGIS का, बस ऐसा ही कॉन्फिडेंस चाहिए। और अफसोस की बात तो ये है कि ऐसी टीम्स को इन्वाइट मिला है। अब यहाँ पे देखो ये पीछे से आएगा नेड खींचता हुआ आराम से, इतनी दूर से एक बंदा नॉक्ड पड़ा है, उसके बाद में भी इतने आराम से नेड खींच के ओपन से भागते हुए आओ, मौली करते हुए, बंदा तो फटेगा ही फटेगा। और ये फटते ही तुम पूरी वीडियो खोल के देखना, कहीं पे कोई साउंड नहीं आई है। तीसरा नेड भी इतना ज्यादा एग्जैक्ट कि वहां पे फटता है इतनी दूर जाके, और इसको भी पता है कि नॉक मिलेगा ही मिलेगा, आराम से बिना किसी टेंशन के भागते हुए जाता है। और अगर तुम्हें लग रहा हो कि आखिरी बंदा क्या पता दिख गया हो जिसको इसने ऐसे राइट में नेड खींच के मारा था, तो ये थी उसकी पोजीशन।
Thank you.
अभी अपने टीममेट को जो रिवाइव दिया इसने गाड़ी के पीछे, उसको हमारे retreat भाई फोड़ेंगे। और ये बंदा पूरे टाइम प्रोन है, इसको आके इनका दूसरा बंदा ऐड ही मार के जाता है। कैसे पोजीशन पता है इनको रिज के पीछे होने के बावजूद भी, ये तो हम लोगों को साफ साफ समझ में आ ही रहा है। और इस सब के बावजूद भी ये लोग यार बैन नहीं होते, डिस्क्वालीफाई नहीं होते हैं, तो हमें भी पता है क्या होने वाला है कम्युनिटी का। ना इस वीडियो के बाद में भी कम्युनिटी स्टैंड लेगी इस टीम के अगेंस्ट में, जबकि कंक्लूसिवली प्रूव हो चुका है कि ये लोग चीट कर रहे हैं। अभी टी वन टीम्स के अगेंस्ट ही ये लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और गलती से ये लोग लैंड तक पहुंच गए और इनकी पोजीशन ठीक ठाक आ गई, तो यही टी वन टीम्स या तो इनके साथ में कोलैब कर लेंगी अगले ऑफिशियल इवेंट के स्लॉट के लिए, या फिर ऑर्गेनाइजेशंस इनको ही हायर कर लेंगी। तो इन टीम्स के अगेंस्ट में स्टैंड तुमको लेना है, मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ और आगे भी देता रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।